Hello everyone, welcome to my YouTube channel ACCOUNTANCY BY AKASH KAUSHIK। आज की वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे TS Grewal SIR की बुक से क्वेश्चन चैप्टर नंबर 1 के Fundamentals के। क्वेश्चन नंबर 32 तक हम लोगों ने लास्ट वीडियो में कवर कर लिया था। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 33 से। ठीक है, तो यहाँ पर हम सैलरी और कमीशन जो पार्टनर को देना होता है उसके रिगार्डिंग हम यहाँ पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 33 में दिया गया है कि शिव, मोहन और गोपाल पार्टनर्स हैं और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो उनका दिया गया है 2 2 1। शिव को क्या मिल रहा है बेटा? कमीशन मिल रहा है ऑफ द टेन, शिव को कमीशन मिल रहा है 10% ऑन द नेट प्रॉफिट। जो भी नेट प्रॉफिट था उसका 10% कमीशन शिव को मिल रहा है और नेट प्रॉफिट कितना है? 1,10,000। Determine the amount of commission payable to Shiv. तो हमें बताना है, हमें कैलकुलेट करना है कि शिव को कितना पैसा मिलेगा। बेटा बड़ा आसान क्वेश्चन है, करेंगे। क्वेश्चन नंबर 33, ठीक है, 33 बेटा करते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 आपकी स्क्रीन पर यहाँ लिखा जाएगा अमाउंट पेएबल या फिर अमाउंट, या आप देख सकते हैं क्वेश्चन में से भी देखिए लिख सकते हैं amount of commission payable to Shiv, amount of commission payable to Shiv. तो जो पैसा शिव को देना है, इन्होंने बोला क्या था, 10% ऑफ नेट प्रॉफिट, 10% ऑन नेट प्रॉफिट। तो बेटा 10% अगर मैं परसेंट हटाता हूँ तो नीचे क्या आ जाएगा 100, और नेट प्रॉफिट कितना था 1,10,000। तो बेटा जो शिव को कमीशन का पैसा दिया जाएगा वो कितना बन गया 11,000 रुपीज़, ग्यारह हज़ार रुपये। ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 33 का सॉल्यूशन। अब देखेंगे हम कॉन्सेप्ट सैलरी, बोनस या कमीशन हमें अगर किसी पार्टनर को देना है और क्वेश्चन में क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास कि एग्जाम्पल के तौर पर हमने यहाँ 10% को कंसिडर किया है। 10% on net profit before charging such commission, यानी कि एन नेट प्रॉफिट जो आपको चार्ज करना है या जो देना है पार्टनर्स को, वो सैलरी बोनस कमीशन को देने से पहले, अगर कुछ बिफोर है तो बेटा जो हमारा नेट प्रॉफिट होता है वो कोई भी चीज़ चार्ज करने से पहले ही होता है। तो नेट प्रॉफिट के साथ अगर बिफोर है तो कुछ नहीं होगा, सिंपल कंसिडर करेंगे 10% का 10 ओवर 100।
बट अगर यहाँ दिया रखा है ten percent on net profit after charging such commission, बेटा नेट प्रॉफिट अगर आफ्टर के बारे में इंफॉर्मेशन है तो टेन अपॉन में क्या आ जाएगा, वन टेन परसेंट। ठीक है, तो नेट प्रॉफिट बिफोर में कुछ नहीं होता, नेट प्रॉफिट आफ्टर में जो भी परसेंट ऊपर दिया गया है नीचे उसको ऐड कर देते। अगर नीचे बेटा पाँच परसेंट होता तो इसका परसेंट क्या निकालते, फाइव अपॉन में वन जीरो फाइव, ट्वेंटी होता तो ट्वेंटी अपॉन में वन, वन ट्वेंटी। ठीक है, अब क्वेश्चन पढ़ेंगे हम, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपकी स्क्रीन पे है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। तो यहाँ दे रखा है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कि आभा, बॉबी और विनीत पार्टनर्स है और उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बेटा इक्वली अपने प्रॉफिट को शेयर कर रहे हैं। As per partnership deed, deed partnership deed के हिसाब से Vineet is entitled a commission of rupees ten percent on net profit after charging such commission, यानी कि जो परसेंट होगा कंसिडर टेन अपॉन में वन टेन होगा। और नेट प्रॉफिट बिफोर आपको दिया गया two lakh twenty thousand. Determine the amount of commission payable to Vineet. बेटा आफ्टर में क्या करते हैं, परसेंटेज ऐड हो जाता है। तो लिखेंगे अमाउंट ऑफ, जो क्वेश्चन में आपसे डिटरमाइन के बाद पूछा गया है उस लैंग्वेज को एज इट इज यहाँ पर उतार दिया जाएगा। तो क्या लिखेंगे, amount of commission payable to Vineet, amount of commission payable to Vineet. Vineet को जो पैसा पे किया जाएगा कितना परसेंट, टेन परसेंट दे रखा है ना, कितना था, एक मिनट क्वेश्चन क्या है हमारा, ten percent of net profit after charging such commissions. अगर ये इंफॉर्मेशन, ये लैंग्वेज अगर क्वेश्चन में मिलती है तो जब हम कैलकुलेट करते हैं परसेंट तो वो क्या होता है, जो भी परसेंट ऊपर दी गई है अपॉन में उसको ऐड कर लेंगे डिनोमिनेटर में, क्योंकि वो खुद भी इंक्लूड है। ठीक है, मल्टीप्लाई करेंगे, नेट प्रॉफिट है कितना, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इसको सॉल्व करने के बाद हमारा जो कमीशन दिया जाएगा विनीत को वो आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे question number thirty five. Question number thirty five में हमें क्या दिया गया है कि ए बी सी डी चार पार्टनर्स हैं, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है four three to one. Firm ने बेटा अर्न किया है नेट प्रॉफिट, कितना प्रॉफिट कमाया है वन लाख एटी थाउजेंड साल भर का दिया गया है। As per partnership deed, partnership deed के हिसाब से partners will get commission, यानी सभी पार्टनर्स को कमीशन मिलेगा। Twenty percent of the profit after charging such commission. तो बेटा आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन मतलब जो भी परसेंटेज दी गई है डिवाइड करेंगे वन, उसमें हंड्रेड में उसको ऐड कर देंगे, यानी कि ट्वेंटी अपॉन में वन ट्वेंटी, जैसे हमने ऊपर किया था। Ten percent on the net profit after charging था, तो बेटा क्या आ गया टेन अपॉन में वन टेन, यहाँ पे ट्वेंटी है तो ट्वेंटी अपॉन में वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो पहले तो जी पार्टनर का जो कमीशन है वो कैलकुलेट कर लेंगे। उसके बाद बोला गया which they will share as two three two three, यानी कि जो भी कमीशन का पैसा बनेगा पूरे फर्म के पार्टनर्स का आएगा वो पार्टनर्स आपस में टू थ्री टू थ्री में शेयर करेंगे। आगे बोला गया था कि you are required to show the appropriation of profit among the partners, आपको बताना है कि जी प्रॉफिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा। स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को। आंसर नंबर थर्टी फाइव, तो यहाँ लिखेंगे आंसर नंबर या फिर सॉल्यूशन नंबर थर्टी फाइव। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे कि पैसा बनता कितना है कमीशन का। तो यहाँ लिखा जाएगा कमीशन गिवन टू पार्टनर्स, जो पार्टनर को कमीशन दिया जाएगा बेटा वो कितना है, ट्वेंटी परसेंट है। ट्वेंटी परसेंट किस चीज़ का, of net profit after charging such commission. अब आपको पता है जब कभी भी आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन आता है तो बेटा ट्वेंटी अपॉन में यही डिनोमिनेटर में ऐड हो जाएगा तो वन ट्वेंटी आ गया। टेन होता तो टेन अपॉन में वन ट्वेंटी, थर्टी होता तो थर्टी अपॉन में वन थर्टी। मल्टीप्लाई करेंगे, जो प्रॉफिट दिया गया है वो कितना है वन लाख एटी थाउजेंड। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना आ गया हमारा फर्म का, जो फर्म पार्टनर को कमीशन का पैसा दे रहा है वो कितना पैसा दे रहा है, थर्टी थाउजेंड। क्वेश्चन में ये बताया गया था कि जो कमीशन पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होगा वो कैसे होगा, टू थ्री टू थ्री में। तो कर देते हैं, यहाँ लिखा जाएगा कमीशन टू पार्टनर्स जो दिया जाएगा will be in two three two three. ठीक है, तो बेटा पार्टनर कितने थे हमारे, चार पार्टनर थे। ए, यहाँ लिखा जाएगा बी, यहाँ थोड़ा सा हम यहीं पे इसको कर लेते हैं बेटा, कैलकुलेशन तो हो ही जाएगी। सी और डी। तो बेटा पूरे फर्म का जो कमीशन का पैसा बना था वो बना था थर्टी थाउजेंड, यही पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होगा। थर्टी थाउजेंड पहले लिखेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे बेटा किससे, जिस रेशो में ये डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, टू थ्री टू थ्री यानी टू अपॉन में टोटल। बेटा टोटल क्या बन रहा है हमारा टेन, बी का है थ्री अपॉन में टेन, सी का है टू अपॉन में टेन और डी का है थ्री अपॉन में टेन। ठीक है, करने के बाद बेटा ए का जो कमीशन का पैसा बना वो सिक्स थाउजेंड रुपीज़, बी का नाइन थाउजेंड, सी का सिक्स थाउजेंड एंड बेटा डी का नाइन थाउजेंड। ठीक है, ये कमीशन का पैसा पार्टनर्स का बन गया है। ठीक है, उसके बाद क्या है बेटा, अब कमीशन का पैसा देने के बाद जो पार्टनर्स के बीच में प्रॉफिट का पैसा बचेगा वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, वही मेन पार्ट था हमारे क्वेश्चन का। तो यहाँ लिखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट, कि प्रॉफिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट। तो पार्टनर्स के बीच में बेटा प्रॉफिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा वो आप यहाँ करेंगे। तो पहली बात तो जी प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होने से पहले जी डिविजिबल प्रॉफिट बना कितना है जो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे जी डिविजिबल प्रॉफिट, जो प्रॉफिट डिविजिबल है, जो बचा है। तो बेटा फर्म का नेट प्रॉफिट क्या था, यानी कि उन्होंने कमाया कितना था, फिर उनके एक्सपेंसेस को लेस कर देंगे। एक्सपेंसेस सिर्फ क्या थे कि बेटा फर्म ने कमीशन का पैसा दिया है, तो नेट प्रॉफिट जो था वो था एक लाख अस्सी हज़ार, वन लाख एट्टी थाउजेंड आपके क्वेश्चन में आपको दिया गया है। कमीशन का कितना पैसा दिया है बेटा फर्म ने पार्टनर्स को, थर्टी थाउजेंड, तो उसको हटा दिया जाएगा। तो अब कितना पैसा पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, वो होना चाहिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये डिस्ट्रीब्यूट भी होगा पार्टनर्स के बीच में। तो बेटा यहाँ कर देंगे पार्टनर ए, फिर पार्टनर बी, पार्टनर सी और पार्टनर डी। डिविजिबल प्रॉफिट है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, सभी पार्टनर्स के आगे यहाँ लिख दिया जाएगा जो प्रॉफिट पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। फिर किस रेशो में बेटा, अब यहाँ इसको टू थ्री टू थ्री में प्लीज़ मत कर दीजिएगा, क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। यहाँ दे रखा है, क्या दे रखा है, ये जो टू थ्री टू थ्री था बेटा उनका था प्रॉफिट नहीं, वो कमीशन था, कमीशन को शेयर करने की बात चल रही थी। जो टू थ्री टू थ्री था वो कमीशन को शेयर करना था। इनका एक्चुअल प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बेटा फोर थ्री टू वन है, यहाँ कंफ्यूज मत हो जाना। तो प्रॉफिट के पैसे को फोर थ्री टू वन में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो इसको करेंगे फोर थ्री टू वन, तो बेटा आएगा फोर अपॉन में टोटल आएगा ten, then three over ten, then two over ten, last one is one over ten. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ए को जो प्रॉफिट का शेयर मिलेगा वो मिलेगा सिक्सटी थाउजेंड, साठ हज़ार रुपये। बी को जो प्रॉफिट मिलेगा वो मिलेगा पैंतालीस हज़ार, फोर्टी फाइव थाउजेंड। सी को जो प्रॉफिट का शेयर मिलेगा वो मिलेगा थर्टी थाउजेंड, तीस हज़ार। और डी को जो प्रॉफिट का शेयर मिलेगा वो मिलेगा फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हज़ार। ठीक है, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। तो सबसे पहले अच्छे से क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में दिया क्या गया है, तो यहाँ दिया गया है कि एक्स और वाई पार्टनर्स हैं एक फर्म में। अभी इनके प्रॉफिट शेयरिंग के रेशियो, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के रिगार्डिंग कुछ नहीं बताया गया। एक्स को क्या मिल रहा है बेटा, salary ten thousand per month, underline करेंगे पर मंथ। जो हम काम करते हैं अप्रोप्रिएशन बनाते हैं पूरे साल भर का, तो बेटा इसको मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व से। Commission of ten percent of the net profit after partner salary but before charging commission. जो कमीशन दिया जा रहा है किसको बेटा, एक्स की ही बात चल रही है। एक्स को जो सैलरी दी है टेन थाउजेंड पर मंथ और एक्स को जो कमीशन दिया जा रहा है ten percent of the net profit, net profit का ten percent after partner salary, यानी कि प्रॉफिट में से सैलरी का पैसा देने के बाद और कमीशन का दे, पैसा देने से पहले जो पैसा बचा था उसका टेन परसेंट दिया जाएगा एक्स को कमीशन का पैसा। Y is entitled to a salary of rupees twenty five thousand per annum. बेटा इसको किससे कुछ नहीं करना है क्योंकि पर एनम पूरे साल की दी गई है। Commission of rupees, commission of ten percent of the net profit after charging all commission, सारे कमीशन हटाने के बाद और पार्टनर की सैलरी हटाने के बाद जो पैसा बचेगा उसका टेन परसेंट ये कमीशन मिलेगा वाई को। Net profit before providing partner salaries and commission for the year ended thirty first March twenty twenty three was rupees four lakh twenty thousand. जो नेट प्रॉफिट होता है बेटा कोई भी चीज़ चार्ज करने से पहले का ही होता है, तो प्रॉफिट में कुछ नहीं करेंगे, ये ठीक है। Show the distribution of profit, आपको बताना है प्रॉफिट कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। तो बेटा सबसे पहले प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करने का बताना है और प्रॉफिट कहाँ डिस्ट्रीब्यूट होता है, profit and loss appropriation account में। चाहे तो आप इसको बिना एप्रोप्रिएशन में शो किए भी इसको कर सकते हैं, बट मैं यहाँ आपको शो करके दिखाऊंगा, ठीक है, ताकि आपको ये आसान लगे। तो बेटा यहाँ बनाएंगे क्या, एप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। अभी देखेंगे हम profit and loss appropriation account में कौन सी चीज़ क्या क्या आएगी। सबसे पहले लिखते हैं profit and loss appropriation account में बाय नेट प्रॉफिट, और नेट प्रॉफिट हमें क्वेश्चन में दिया गया है फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आता है, वो हमारे क्वेश्चन में है नहीं। सबसे पहले लिखा जाएगा टू एक्स सैलरीज, एक्स सैलरी कितनी थी बेटा? टेन थाउजेंड मंथली थी। तो ईयर के हिसाब से बेटा जो सैलरी दी जा रही है फर्म जो एक्स को दे रहा है सैलरी वो क्या है? वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। फिर कमीशन दिया गया है टू एक्स कमीशन या फिर टू कमीशन टू एक्स भी आप लिख सकते हैं। अब वो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। यहाँ बोला क्या गया था, अब यहाँ देखेंगे। क्वेश्चन में बोला गया था जो एक्स को कमीशन दिया जा रहा है ten percent of the net profit after charging partner salary, salary का पैसा देने के बाद और कमीशन का पैसा देने से पहले। तो बेटा सिंपल सी बात है, टेन अपॉन में आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना था बेटा? फोर ट्वेंटी, चार लाख बीस हजार रुपये। क्या करेंगे? पार्टनर की सैलरी देने के बाद बेटा माइनस करेंगे। अब पार्टनर कितने हैं? दो पार्टनर्स हैं, तो यहाँ लिखेंगे जी एक्स की सैलरी प्लस में वाई की सैलरी, दोनों की सैलरी हटाने के बाद प्रॉफिट में से जो बचेगा उसका दस परसेंट देना है हमें कमीशन। टेन अपॉन में बेटा हंड्रेड यहाँ पे आ चुका है। फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड ये नेट प्रॉफिट है जिसमें से दोनों की सैलरी को ऐड करके लेस करना है। तो बेटा एक्स की सैलरी तो हमने कैलकुलेट कर ही ली थी एक लाख बीस हज़ार, और वाई की सैलरी हमें दे रखी है क्वेश्चन में, ध्यान से देखिए twenty five thousand per annum given हमें क्वेश्चन में देखिए बेटा twenty five thousand per annum, और कुछ तो है नहीं, तो यहाँ सिंप्लीफाई करेंगे तो बेटा आ जाएगा टेन अपॉन में हंड्रेड और लिखा जाएगा four lakh twenty thousand minus बेटा इन दोनों को ऐड करेंगे तो लेस आ जाएगा one lakh forty five thousand. यहाँ लिखा जाएगा टेन अपॉन में हंड्रेड और बेटा इसको सॉल्व करेंगे आ जाएगा two lakh seventy five thousand और इसको सॉल्व करेंगे तो बेटा आ जाएगा जो कमीशन मिलेगा एक्स को वो कमीशन मिलेगा twenty seven thousand, twenty seven thousand five hundred. ठीक है, जो कमीशन का पैसा मिलेगा वो कितना मिलेगा? Twenty seven thousand five hundred. तो बेटा यहाँ लिख देंगे एक्स को जो कमीशन का पैसा मिलेगा वो मिलेगा twenty seven thousand five hundred. उसके बाद बेटा वाई को सैलरी वो तो दे रखी है टू वाइज सैलरी, तो पूरे साल भर की दे रखी थी, पर एनम लिखा हुआ था। कितनी सैलरी दे रखी है वाई को? Twenty five thousand. अब वाई को जो कमीशन का पैसा देना है बेटा उसके लिए भी हमें थोड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, तो यहाँ लिखेंगे टू वाइज कमीशन। इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन में हमें दिया गया था कि जो वाई का कमीशन है वो टेन परसेंट है नेट प्रॉफिट का आफ्टर चार्जिंग ऑल। बेटा जब कभी भी ऑल की बात आ जाए, कमीशन है कितने? दो, जिसमें से एक को तो हम कैलकुलेट ही कर रहे हैं, तो यानी कि जो परसेंट आएगी वो नीचे क्या हो जाएगी? ऐड। दे रखा है ना क्वेश्चन में, क्वेश्चन देखें ध्यान से, तो बेटा जब कभी भी ऑल की बात चल रही है, ऑल कमीशन कमीशन या सच कमीशन या स्पेसिफाई नहीं है किसकी बात चल रही है, तो यहाँ पे डिनोमिनेटर में इस परसेंटेज को क्या कर दिया जाएगा, ऐड। ट्वेंटी होता तो ट्वेंटी अपॉन में वन ट्वेंटी हो जाता। अब नेट प्रॉफिट में से उसको चार्ज करना है। बेटा नेट प्रॉफिट कितना है, four lakh twenty thousand minus commission को करना है बेटा, और यहाँ बोला है कमीशन एंड पार्टनर की सैलरी को भी करना है। तो अगर कमीशन की बात करें तो बेटे कमीशन तो अभी एक ही है, किसका, वाई का हम निकाल रहे हैं और एक्स का ही है, तो यहाँ करेंगे माइनस एक्स का कमीशन और पार्टनर की सैलरी, है ना, एक्स का कमीशन और बेटा पार्टनर्स की सैलरी। पार्टनर्स तो पता ही है आपको कौन है, एक्स और वाई दोनों हैं पार्टनर्स की सैलरीज। तो बेटा यहाँ करेंगे टेन अपॉन में one ten multiply four lakh twenty thousand minus करेंगे बेटा एक्स का कमीशन कितना दिया गया था, हमने कैलकुलेट किया था twenty seven thousand five hundred plus बेटा पार्टनर की सैलरी वन ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव कितनी कैलकुलेट की थी हमने, one lakh forty five thousand. ठीक है, इसके बाद इसको सॉल्व करेंगे टेन अपॉन में वन टेन और बेटा फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड यानी कि नेट प्रॉफिट में से इन सब का टोटल करेंगे वो आ जाएगा one lakh seventy two thousand five hundred. इसको सिंप्लीफाई करेंगे बेटा आ जाएगा टेन अपॉन में वन टेन कितना आ गया two lakh forty seven thousand five hundred, कितना आ गया twenty two thousand five hundred. ये कमीशन का पैसा बनता है जो वाई को दिया जाएगा बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो बेटा twenty two thousand five hundred. ठीक है, क्वेश्चन में और कुछ है? क्वेश्चन में और कुछ नहीं है। तो यहाँ लिखेंगे बेटा फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड जो प्रॉफिट का पैसा आया था, एक्सपेंसेस पे करने के बाद भी ये प्रॉफिट का पैसा ज़्यादा है, तो पार्टनर्स के बीच में प्रॉफिट को ही डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे बेटा टू प्रॉफिट शेयर या डिविजिबल प्रॉफिट भी आप इसे कह सकते हैं, टू प्रॉफिट शेयर या डिविजिबल प्रॉफिट वो कितना है two lakh twenty five thousand. Partners कितने हैं बेटा, दो ही पार्टनर्स हैं, पार्टनर एक्स और वाई। इक्वल पार्टनर्स हैं इसलिए प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा one lakh twelve thousand five hundred और one lakh twelve thousand five hundred. एक बार चेक कर लेते हैं क्या कोई एंट्री वगैरह पास तो नहीं करनी। तो बेटा इस क्वेश्चन के अंदर इन्होंने कहा था कि जी डिस्ट्रीब्यूशन ही दिखाना जो हमने अप्रोप्रिएशन अकाउंट में शो कर दिया है। आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड या इससे पहले जितने भी क्वेश्चन हमने इस वीडियो में कवर किए हैं, कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.